खुशखबरी खुशखबरी, जी हां दोस्तों, पूरे उत्तर प्रदेश वासियों के लिए एक नहीं, दो नहीं, पांच बड़ी खुशखबरियां हैं। सबसे पहले तो आपको बताएंगे सरकारी कर्मचारियों के लिए चार चार हजार रुपए पेंशन बढ़ा दी है योगी सरकार ने। इसके अलावा यूपी वासियों के लिए ये दीवाली होगी सिलेंडर वाली। जी हां, गैस सिलेंडर आपको इस बार योगी सरकार की तरफ से मिलने वाला है। और तो और युवाओं के लिए बहुत ही बड़ा ऐलान हुआ है। एक एक करते पांच ही बड़े अपडेट पर नजर डालेंगे अपन। सबसे पहले तो आपको बता दें, उत्तर प्रदेश के अंदर जो भी शिक्षक कर्मचारी रिटायर्ड हो चुके हैं, सरकारी कर्मचारी वगैरह, उनकी चार चार हजार रुपए पेंशन बढ़ा दी है। अब कर्मचारियों को एक जुलाई से ही मूल वेतन का तीन प्रतिशत वेतन वृद्धि का लाभ मिलने वाला है। इस बारे में आदेश भी जारी हो चुका है। इससे सेवानिवृत्त कर्मचारी भी हो गए लाभान्वित। वहीं किसान भाइयों के लिए बड़ी खबर देखिए, सीएम योगी ने लिया बड़ा फैसला। उत्तर प्रदेश में करीब तीन करोड़ परिवारों की आजीविका कृषि पर निर्भर है। ऐसे में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आदेश पर कृषि विभाग ने यूपी में ही बीज उत्पादन करने के लिए रणनीति बनाई है। इससे किसानों के लिए स्थानीय स्तर पर गुणवत्ता के बीज तैयार होने और उनकी उपज सहित बाकी गुणवत्ता में सुधार करना सरकार का लक्ष्य। अभी दक्षिण पर रहना पड़ता है निर्भर, क्योंकि यूपी के अंदर जो प्रमुख फसलें होती हैं उसका तकरीबन पचास फीसदी बीज दक्षिण भारत से आता है, लेकिन अब प्रदेश के अंदर ही बनेगा। पहले सरकार को इसके लिए तीन हजार करोड़ रुपए सालाना खर्च करने पड़ते थे, क्योंकि सभी हाइब्रिड बीज तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश से आते हैं। विभागीय आंकड़ों में गेहूं के, धान के, मक्का के, जौ, दलहन, तिलहन वगैरह वगैरह। लेकिन अब सरकार की जो प्लानिंग है, प्रदेश के अंदर बड़े पैमाने पर बीज का उत्पादन होगा। प्रदेश में नौ कृषि जलवायु क्षेत्र में रहने वाली फसलों के मद्देनजर पांच बीज पार्क बनाए जाएंगे। Western zone, Terai zone, central zone, Bundelkhand और ईस्टर्न जोन। ये पी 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 मॉडल पर बनाए जाएंगे। हर पार्क का रकबा न्यूनतम दो सौ हेक्टेयर का होगा। कृषि विभाग के पास बुनियादी सुविधाओं के साथ ऐसी छह फार्म अवेलेबल हैं, जिनमें से दो फार्म दो सौ हेक्टेयर के, दो फार्म दो सौ से तीन सौ और दो फार्म चार सौ हेक्टेयर के हैं। सरकार इनको इच्छुक पार्टियों को लीज पर देकर के बीज तैयार करवाएगी। इससे सरकार को सालाना तीन हजार करोड़ की बचत होगी। प्लांट से लेकर लॉजिस्टिक लोडिंग, अनलोडिंग, परिवहन में स्थानीय स्तर पर लोगों को रोजगार भी मिलेगा। इसके अलावा सीड यानी कि जो बीज आते हैं उनकी दरों में भी सुधार आएगा और इसका असर उपज पर यानी कि पैदावार पर भी पड़ेगा। वहीं खबर देखिए, यूपी इंटरनेशनल ट्रेड शो में केंद्रीय मंत्री ने की योगी सरकार की तारीफ, क्योंकि सीएम योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश जिस तरह बहुमुखी विकास का मॉडल बना है, देश को नहीं विश्व की सबसे तेजी से अर्थव्यवस्था बनने में काफी सहायक हो रहा है। सीएम योगी गोरखपुर में स्मार्ट क्लास और पेप्सिको की नई यूनिट का भी किए उद्घाटन। रोजगार के मोर्चे पर बड़ी छलांग आप देख सकते हो। पेप्सिको ने ग्यारह सौ सत्तर करोड़ रुपए का निवेश किया है गोरखपुर के अंदर और विद्यार्थियों के लिए नई स्मार्ट क्लास का आयोजन भी अब हो चुका है। ग्रेटर नोएडा में होटल इंडस्ट्री को भी मिला जबरदस्त बूस्ट, पचास प्रतिशत से अधिक हुई कारोबार की बढ़ोतरी। और तो और बाढ़ के चलते योगी सरकार ने कसी कमर, ग्यारह जिलों में राहत कार्य युद्ध स्तर पर किया जारी, जिसमें शामिल है कुशीनगर, महाराजगंज, लखीमपुर खीरी, बलिया, फर्रुखाबाद, गोंडा, कानपुर नगर, जीबी नगर, सीतापुर, हरदोई, शाहजहांपुर, जहां बाढ़ के हालात गंभीर हैं, कई गांवों में पानी भर चुका है। ऐसे में सीएम योगी का एक्शन प्लान तैयार, हर जिले में तैनात की गई रेस्क्यू टीमें, किसानों की मदद का किया वादा और मुआवजे का भी किया ऐलान। और तो और दीवाली से पहले फ्री में सिलेंडर, मुख्यमंत्री के ऐलान से जमकर मनेगी दशहरा और दीपावली आमजन के लिए, माताओं बहनों के लिए। जिन जिन उज्ज्वला योजना के तहत अभी तक सरकार ने दस करोड़ कनेक्शन दिए हैं, इस योजना के तहत लाभार्थियों को मुफ्त एल पी जी कनेक्शन के साथ ही सिलेंडर की पहली रिफिलिंग भी मुफ्त में मिलने वाली है। और अभी दीवाली के मौके पर दस करोड़ सिलेंडर धारकों को रसोई गैस कनेक्शन जिनके भी पास है उन्हें मुफ्त में सिलेंडर देने का ऐलान योगी सरकार ने कर दिया है। तो ऐसे में आप हमें कमेंट्स करके बताओ कि आप उज्ज्वला योजना के तहत आते हो या नहीं। इसी वीडियो के नीचे यस अथवा नो लिखना और आपके जिले का नाम लिखना न भूलें। अपन जल्द मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने सभी दोस्तों, मित्रों, भाइयों, बहनों के साथ, ताकि उन तक भी एक काम की और जरूरी अपडेट पहुंच पाए। अपन जल्द मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।